मैं आपका दोस्त साइकिल बापा वर्ल बाइ सैकिल ट्रावेलर ट्रावला norms CYCAL ट्रावलु धिर तो भाई लोग आज के ब्लोग में आपका सुव हागत है आज का ब्लोग हमारा एक SPACIоворल भलोग है और आज हम supportive Mission मैं और सोनु भाई, Cambridge University, Cambridge University का नाम आप सब ने सुना ही होगा, Cambridge और Export, पहले वाले ब्लोग में आपने एक्सपोर्ड को देखा, अब Cambridge University दिखा रहा हूँ आपको, तो चलें, और चलते हैं रस्ते में बाते बाते मारते, आप लोगों से, और कुछ यहां के लोकल फैक्ट्स जो का मलासा, हम भी लगा सकते हैं यार तो कि में हमें आपको यहां कि पढ़ा है तो क्या है, जुनके क्पीमिटली हम सीटी ऑफ कैम्डे ज पहुंचे हैं और मतलो इसको भी सीटी ओफ युनिवर्स्टी कह सकते हो सीटी ओफ स्टुदेंट्स कह सकते हो, तोटल पचीस अजार स्टुदेंट हैं विसार में एक मिलियन जन सेंख्या में 25,000 इंटरनेशनल स्टुडेंट है साहर में तो अब सेहर के अंदर चलते हैं है मामी में जन्य सुट्रावए तो अब गैस हम पहुंचे केंब्रेस शीटि में और हिल्टन होटल की पार्किंग अंडर्गरांड पार्किंग में हमने गाड़ी खड़ी गई है तो सबसे पहले हम आपको दर्सन करवाद हैं इनके पास साथी ओड़ता था यह तो गाइज राइट नौ मैं हूँ फोसिल म्यूजियूम के सामने कुछ फोटेज हैं फोसिल म्यूजियूम की वह अंदर जाके मैं आपको दिखाता हूं मैं अंदर बोलना अलावड नहीं है तो सिरफ आप म्यूजिक के साथ धीरे धीरे देखते रहना तो दिखाता हूं आप सबने चार्स डार्विन का नाम तो सुना ही होगा यार जिसने भी साइंस पड़ी है उसने तो स्पेसली सुना हो जिन्होंने थियोरी ओफ एवल्यूशन दी थी ना वो चार्स डार्विन थे और बहुत बड़े जियोलोजिस्ट से उन जियोलोजिस्ट का नाम यहां प प्रोसेस पर बहुत सारा काम किया था तो मैं भी अपने सेल्यूट करता हूँ यार उस टाइम में वर्ल टूर करने वाले चार्स डार्वीन को और थेओरी ओफ एवल्यूशन देने के लिए एवल्यूशन की कैसे कैसे दर्ती पर एवल्यूशन हुआ दर्ती आगे बढ़ी है यह सारी डिटेल्स उन्होंने दे थी भाई मुजियम देख लिए आप आपने और कैमरे सहर की जो पापुलेशन है एक लाग पत्सीस हजार के करीब है उसमें से पत्सीस हजार जो है वो इंटरनेशनल स्टूडेंट है वाई यहां पर टोटल जो इस यूश्टी के अंदर आ रहे हैं और यह यूश्टी जो है केम्बरे उन्वस्टी है इसके इकत्तिस कोलेज हैं डिफरेंट-डिफरेंट कोलेज किंग्स कोलेज इसका बड़ा फेमस कोलेज है जाने के लिए आपको अंदर गूमने के लिए नो पांड की टिकेट लेनी पड़ेगी तो हम आपको बाहर से King's College की फुटिज दिखाते हैं कैसा है इसके इलावा Chapel College है, Darwin College है, Cambridge University Library Library is specially बड़ी फेमस है क्योंकि इस Library के अंदर बहुत सारी किताबें है टोटल किताबें जो Library के अंदर है वो लग बग 15 मिलियन के करीब इसके अंदर पूरी किताबें है UK में ये टोप रैंकिंग लाइबरेरिया, बहुत सारी इंटरनेशनल विभूतियां जो हैं इसके अंदर पड़ी हुए है उस सब में से, इंडिया में जो सबसे बड़ा टोप नाम जो आता है वो हमारे सुबास चंदर बोस जी का आता है जग्दिश चंदर बोस जी यहां पड़े हुए है हर्गोविन सिंग खुराना जी यहां पर पड़े हुए है चार्स डार्विन यहां से पड़े हुए है यहां के जो प्रिंस है चार्ल्स वो भी यहां से पड़े हुए थे इसके इलावा किसी को कोई और जानकारी है तो वो मुझे में बता सकता है और उसको हम नेक्स वीडियो में कवर करने की कोसिस करेंगे यह यहां की सेंट्रल चर्च है इसके उपर एक टावर है उसके एक 120 स्टेप है और उसके लिए आपको पांच पाउंड देने पड़ेंगे और आप उपर से पूरी सीटी का भी देख सकते हो अगर आप देखना चाते हो तो और इसके बिल्कुल सामने किंग पोलेज है और साइट में एक और चर्च है और यह 1670 में बनी भी चर्च है बहुत पुरानी चर्च है और इस चर्च के बिल्कुल चर्च के बिल्कुल बैक सॉरी गिर जाता भी मैं तुम्हें दिखाने की तकर में कोदी गिर जाता कि अधियर अधियर और वैसे भी आप इसको और कुछ नहीं बोलो और कुछ नहीं बोलोगे तो साइकलों और सायर तो बोली सकते हो अर्जे के आपको साइकले साइकल करें है तो यहां पर क्या होता है कि जो भी कोई प्रोग्राम और नहीं हो सीटी में तो उसके सारी डिटेल इस दिवार पर लगा दी जाती है जो जो फंक्शन होने है पूरे इस महिने में तो आप उससे आप से इस पर चेक करके जा सकते हो जैसे कोई यह है व्ल्ड फेल्म मेजियम स्पिक यह हमारे मेडिटेशन वाले आई हुए कोई स्री चिनमाइक यहां पर यहां पर जो आर्ट फेस्ट तो यह सारे प्रोग्राम जो इस महिने में इस सहर में होने है उन सारों की डिटेल लिख दी गई है और यह क्या कि शीटिट डाउन टाउन है तो और यह यहां की ज़र्जा कि डाउनिंग प्लेश भोलते हैं इसको इनाटे रिफॉर्म चर्च है वाव क्या प्यारी जग है तो दोस्तों आपने पाव मिलपन देखिया पाव फिलम विद्यावालन और अमिता वजन वाले उसमें अभिशेख बचन और विद्यावालन का यहां मिलन होता है वह जगह ह इसको गुमा रहा है तो चोटा सा यह कैम्परेज उनिविश्टी का और कैम्परेज सिटी का टूर था कुछ जानकारियां और है मेरे बास में और शेयर कर लेता हूं आपसे फिर चलता हूं मैं वापिस हुआ है तो यहार हो गई है श्याम हम कैम्परेज से आगे हैं और यह फन पार्क है इसकी 16 रुपे की टिकेट है बट अब ही टाइम हो गया लेट तो हम अंदर जाने साथ पे और वह बैठे हैं वह अमें गाड़ी के अंदर से लेके जा रहे हैं और वेट करें तो अब हम च हुआ है इसके पाउं पर टेग लगा हुआ है आई आई नो वी आर अट विलल लेक और यह यहां पर एक्स्टीम स्पॉट्स का जगे है लेक है बूत प्यारी सी परली तरफ स्पोट्स के लिए वाटर स्वोर्ट के लिए और यह तो इनका तो कहना है कि आई यह तो खुबसूरत सी बत के मज़ा आगे जो पिछे एक बेटी देख रहे हैं हमारे उसने बहुत घ्यान की बात बताईए यहां पर जितनी भी बतक है ना बतक क्या बोलते हैं स्वान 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 स्व में कुछ ना टैग लगा रखा है तो उनकी काउंटिंग वाउंटिंग होती है उनको ओफिशिली जीपियस से ट्रेक किया जाता है वह रानी तेरा भी जबाब नहीं है चलो भाई डिनर का टाइम हो गया डिनर करने चलते हैं भाईर प्राइज तो बहुत मस्त है दस रुप तो कि मद्ध أن ऐसरी नहीं कर डाइज मुच्छ कि ऐस चाहन दर है है किसकी जो कि इस तो करें तो तो इस यृषपव।mile ने की देब संधायगर दा स्थ द जोए जोगए एकों के छुदीं जोहत जोएल no पार साफट सब्षा राख राख़ जा रहा है। तो यह गळासीफूद नहीं है कि अगला जही है। टाम टो से बाइबाइ तो दिलर भॉअई। और दिलर भॉअई को क्यों बोलेगा? तो बाई को भी ज्याना था और मेरेका और जननी निकलना था फर हम लेट होगे दोनों और अब ढयाँ हमें छोड़के निकलेंगे और प्रॉब्लम्म यह है कि आप लोगों ने बाए का चैनल अभी-तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करतो यार इतन कर दो किसी भी यूटूबर के गर में गुसो ना तो बे दडले से कैमरा उन करके गुज़ा और वर किसी के गर में गुज़ा तो जूत मारे गा रहा हुआ